कौन सी हैं वो 5 Bollywood filmे जिन्होंने Hollywood filmों को दी थी कड़ी टकर कौन सी 5 Bollywood filmे थी Bollywood की सबसे बड़ी Science Fiction filmे दोस्तों आपका स्वागत है Bollygrade के इस नए वीडियो में Bollygrade के इस वीडियो में आज हम बात करने वाले हैं Bollywood की Top 5 Science Fiction filmों के बारे में जो Bollywood की West Top 5 Science Fiction फिल्मों में गिनी जाती है इस कड़ी में सबसे पहला नाम आता है 1987 में आई अनिल कपूर की ब्लॉकबस्टर फिल्म Mr. India का फिल्म को National Award winner डारेक्टर शेकर कपूर ने डारेक्ट किया था इस फिल्म में अनिल कपूर और श्री देवी एक दूसरे से रोमेंस करते नजर आये थे लेकिन असल जिंदगी में श्री देवी अनिल कपूर की बाबी थी जो उनके बड़े भाई और Bollywood के मशूर प्रोड्यूसर बोनी कपूर की पतनी थी अनिल कपूर से पहले इस फिल्म के लिए सुपरस्टार राजेश खना को कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया था लेकिन उन्होंने फिल्म में काम करने से मना कर दिया था क्यूंकि वो फिल्म में ना दिखने वाले हीरो की भूमिका को नहीं करना चाहते थे मस्ती और ग्रेंड मस्ती जैसी फिल्मों में नजर आने वाले आफ्ताफ शिव दसानी और बॉलिवुड के मशूर कोरियोग्राफर और डारेक्टर एहमद खान ने भी इस फिल्म में चाइल्ड आर्टिस्ट काम किया था तीन करोड के बजट वाली इस फिल्म ने बारा करोड का बिजनेस करके ब्लॉक बस्टर का खिताब हासिल किया था इस कड़ी में दूसरा नाम आता है रावन का फिल्म में शारुख खान और करीना कपूर नजर आये थे जबकि फिल्म में अर्जुन रामपाल ने एक विलन के करेक्टर को प्ले किया था जिनके करेक्टर का नाम रावन था और शारुख खान के करेक्टर का नाम जीवन रावन वॉलिवूट की पहली ऐसी फिल्म थी जो तमिल, तेलुगू और जर्मन वाशा में भी डब की गई थी शारूख खान ने इस फिल्म को सिर्फ करन जोहर के पिता जज जोहर को डेडिकेट करने के लिए फिल्म को प्रड्यूस किया था क्योंकि शारूख खान को सूपरस्टार बनाने में जज जोहर और जज जोपड़ा दोनों का बहुत बड़ा हाथ था रावन फिल्म को वॉलिवूट की सबसे महंगी फिल्म भी कहा जाता है जिसे शारूख ने अपने बच्चों आर्यन और सुहना के कहने पर भी बनाया था 130 करोड के बजट बाली इस फिल्म ने 208 करोड का बिजनेस किया था लेकिन ये फिल्म फ्लॉप साबित हुई थी इस कड़ी में तीशरा नाम आता है साल 2010 में आई फिल्म एंथीरन का जिसे रोबोट के नाम से भी जाना जाता है ये फिल्म भी फैंटेसी और साइंस फिक्शन फिल्म थी जिसका साइंस फिक्शन काफी पसंद किया गया था फिल्म में रजनी कांथ और एश्वरे राए बच्चन नजर आईं थी फिल्म का डарыक्शन शंकर ने किया था फिल्म का बजट 200 करोड था और फिल्म के लिए रजनी कांथ ने 20 करोड की सैलरी चार्ज की थी और फिल्म के प्रॉफिट का 50% शेर भी लिया था फिल्म में BFX और Graphics का बढ़िया इस्तिमाल किया गया था रोबोट फिल्म में आमीर खान को पहले कास्ट करने के लिए अप्रोच किया गया था लेकिन आमीर खान ने मना कर दिया था उनका कहना था कि इस करेक्टर के लिए सिर्फ रजनी कांथ ही परफेक्ट एक्टर है अमेरिकन चैनल HBO ने भी फिल्म की मार्केटिंग को हैंडल किया था इसी कड़ी में चोथा नाम आता है साल 2013 में आई राकिश रोशन के डिरेक्शन में फिल्म क्रिश 3 का जिसमें साइंस विक्षन का बढ़िया यूज किया था फिल्म क्रिश का नेक्स्ट पार्ट थी फिल्म में रितिक रोशन और प्रेंका चोपडा लीड रोल में थे जबकि फिल्म में विवेक ओबराय और कंगना रनाउत ने नेगेटिव रोल प्ले किया था फिल्म में कंगना की जगा पहले चितरांगदा सिंग और जैकलीन को एप्रोच किया गया था लेकिन ऐसा नहीं हो सका जबकिन और कंगना रनाउत की कॉस्ट्यूम को बनाने के लिए 45 दिन का वक्त लगा था जो रबर लेटेक्स कॉस्ट्यूम था विवेक ओबराय की कॉस्ट्यूम मेटल की थी जिसका वेट 28 किलो था फिल्म में जबरदस्थ एक्शन देखने को मिला था Chris 3 ने 292 करोड का बिजनेस किया था इसी कड़ी में पांचमा नाम आता है साल 2018 में आई 2.0 का ये फिल्म ब्लॉक्बस्टर रही थी ये फिल्म रजनी कांथ की फिल्म एंथीरन का अगला पार्ट थी जिसने बिजनेस के कई रिकॉर्ड्स अपने नाम किये थे हलांकि फिल्म का बजट भी काफी जादा था फिल्म में साइंस फिक्षन को हॉलिवूड फिल्मों की तरह दिखाया गया था 2.0 ने हॉलिवूड फिल्मों को टकर दी थी इस फिल्म में अक्षे कुमार ने विलन के करेक्टर को प्ले किया था लेकिन ये बहुत कम लोग जानते हैं कि फिल्म में अक्षे कुमार से पहले साउत के सुपरस्टार कमल हसन, अमीर खान, रितिक रोशन, नील नितिन मुकेश और हॉलिवूड सुपरस्टार अर्नॉल्ड को भी लेने की प्लैनिंग थी लेकिन ऐसा नहीं हो सका था। इस फिल्म के लिए हॉलिवूड से भी टेकनीशन टीम बुलाई गई थी, जिन्होंने हॉलिवूड की सुपरिट फिल्मों, मैं इन ब्लैक और ट्रांस लेगेसी में भी काम किया था। इस फिल्मों को पसंद करते हैं तो ये सभी फिल्में आपके लिए हैं और इन फिल्मों को जरूर देखें।